हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। देखिए, हमने लास्ट पार्ट में ये डिस्कशन किया था कि अगर आप laptop लेने जा रहे हैं, आपका बजट एक लिमिटेड है, तो आप किस सेगमेंट से आप डिसाइड करें कि आपने क्या लेना है। अगर आपके पास बजट की प्रॉब्लम नहीं है तो आपने कौन सा laptop लेना है और उसमें हमारे कौन कौन से सेगमेंट डिवाइड होते हैं। देखिए, अगर हम बात करेंगे, तीन सेगमेंट हमारे पास यह आते हैं। एक होता है स्लीक laptop, काफी लाइट वेट, जो मोस्टली थर्टीन टू फोर्टीन इंचेस के लिए होता है। इस सेगमेंट में हमारे पास दो मॉडल्स आते हैं, एक होता है टच स्क्रीन, एक होती है नॉन टच। दोनों ही स्लीक होते हैं। अगर हम बात करेंगे hp की तो pavilion सीरीज और envy सीरीज, ये दोनों हमारी काफी स्लीक होती हैं। फोर्टीन इंचेस में, थर्टीन इंचेस में आती है। हालांकि spectre सीरीज भी आती है जो टच होती है और स्लीक होती है। आप ये तीनों सीरीज आप देख सकते हैं इस सेगमेंट के अंदर। pavilion सीरीज हमारी सबसे सस्ती होती है, उसके बाद आप जाएंगे envy में, envy थोड़ा सा महंगा, उससे ऊपर होता है spectre सीरीज आपकी मोस्टली सारी वन लाख से अबव होती है। अगर हम dell के अंदर जाएंगे तो हमारी फाइव थाउजेंड सीरीज आती है जो हमारी टू इन वन होती है, और एक्सपीएस सीरीज हमारी थोड़ी सी कॉस्टली चली जाती है, वन लाख से अबव एक्सपीएस सीरीज हो जाती है। ऐसे ही आप जाएंगे lenovo के अंदर, हमारे जो lenovo में आता है वो flex होता है और योगा आता है। हमारी flex सीरीज जो टू इन वन होती है और जो योगा वो भी प्रीमियम। ये सारी जितनी भी सीरीज की बात कर रहा हूँ ये सारी स्लीक आती हैं, टच में आती हैं और काफी लाइट वेट होती हैं। अगर हम asus में तो वहां पे हम zenbook देखते हैं। अभी फिलहाल ही में asus ने अपनी zenbook भी एक बहुत अच्छी लॉन्च करी है डेढ़ लाख रुपए की रेंज में। वो हम यहाँ डिस्कशन नहीं करेंगे, ऐसे पर्टिकुलर एक मॉडल डिस्कशन करने बैठेंगे तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। ये हमारा एक सेगमेंट आता है। ये सेगमेंट उन लोगों के लिए है जो प्रीमियम सीरीज चाहते हैं, बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस laptop से नहीं चाहिए, स्क्रीन बड़ी नहीं चाहिए, फिफ्टीन सिक्सटीन इंचेस की हमें स्क्रीन नहीं चाहिए, तो ये सेगमेंट उन लोगों के लिए है। दूसरा सेगमेंट आता है gaming में ही, जिनको परफॉर्मेंस मशीन चाहिए, जिसके अंदर हम शुरू में बात करते हैं hp की तो वो omen सीरीज आती है। सेकंड बात करते हैं dell की तो उसमें alienware आता है। अगर हम lenovo की बात करेंगे legion सीरीज आती है, और asus की बात करेंगे तो rog सीरीज आती है। rog में भी ज़ाहिर काफी अलग अलग सीरीज होती है, ये एक अलग सेगमेंट है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले जो लाइट वेट होती है। आगे बढ़ने से पहले जो दोस्त हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा laptop master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। हम नए नए laptop की अनबॉक्सिंग करते रहते हैं, साथ में बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आते हैं अपने मुद्दे पर। देखिए, अगर आप एक लाइट वेट laptop सर्च कर रहे हैं तो आपको लाइट वेट laptop में क्या क्या चाहिए।
सबसे पहला आज की डेट में आपको प्रोसेसर है। प्रोसेसर देखिए i seven at least thirteen generation या फिर अल्ट्रा प्रोसेसर, या अगर आप ए एम डी में जाते हैं, ए एम डी में राइजन सेवन में एट थाउजेंड सीरीज लॉन्च हो चुकी है। जैसे अगर हम hp में देखेंगे तो hp envy के अंदर आपको एट थाउजेंड सीरीज मिल जाएगी और आपको इस envy में आपको आई सेवन भी मिल जाएगा। spectre सीरीज देखेंगे तो उसमें भी आपकी अल्ट्रा सीरीज मार्केट में आ चुकी है। देखिए ये प्रोसेसर आपके हाई सीरीज में है अगर आपको बजट की प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड, आप रैम जरूर देखिएगा, सिक्सटीन जी बी रैम हो, at least sixteen G B, इससे नीचे रैम ना हो, और डी डी आर फाइव या L P D D R five हो। मैं आपको ये भी बता दूं, इस सीरीज के जितने भी लैपटॉप्स आते हैं उनके अंदर रैम अपग्रेड नहीं होती है, मोस्टली सब में सोल्डर्ड रैम होती है। L P D D R four RAM जो है अब काफी कम होती जा रही है, तो अगर आप L P D D R five RAM देखेंगे तो वो स्पीड आपकी परफॉर्मेंस ज्यादा बढ़ा देगा, तो ये जरूर ध्यान रखिएगा L P D D R five RAM जिसकी स्पीड अबव होगी फोर्टी एट हंड्रेड मेगाहर्ट्ज से। सेकेंडली हार्ड डिस्क की बात आ जाती है, one T B S S D हो बहुत ज्यादा बेटर है। मोस्टली इस सीरीज के अंदर one T B S S D ही आ रही है और S S D जेन फोर की ही हो, मोस्टली ये भी जेन फोर ही आ रही है। फिर भी आप जरूर देख लीजिएगा कहीं ऐसा ना हो किसी laptop में जेन थ्री की एस एस डी मिल जाए। तो ये तीन चीजें आपकी हाई एंड में जरूरी है और एस एस डी अपग्रेड हो जाती है। बाई चांस आपको बाकी सारी स्पेसिफिकेशन मिल रही हो, एस एस डी आपको पांच सौ बारह मिल रही हो और आपको कोई दिक्कत नहीं, आप वो ले सकते हैं। आगे फ्यूचर में आप कभी भी एस एस डी अपग्रेड कर सकते हैं। स्क्रीन हमारी मोस्टली थर्टीन पॉइंट थ्री इंचेस और फोर्टीन इंचेस होती है। इसमें आपको ओलेड भी मिल जाएगी, आपको क्यू एच डी भी मिल जाएगी, आपको फुल एच डी भी मिल जाएगी। ये सारी स्पेसिफिकेशन देखिए, जितनी आप ओलेड मिलेगी तो ज्यादा अच्छा है, क्यू एच डी मिलेगी तो, तो, तो भी अच्छा है। फुल एच डी यहाँ पे मैं कहूंगा कि आप फुल एच डी पे मत जाइएगा, क्योंकि इस सेगमेंट के अंदर आपको ओलेड मिले, क्यू एच डी मिले ज्यादा अच्छा है। और एस आर जी बी आपको हंड्रेड परसेंट मिलना चाहिए। जी हाँ, इस सेगमेंट के अंदर जितने भी मॉडल्स मिलेंगे आपको mostly hundred percent S R G B के ही मिलेंगे। अगर आपको hundred percent S R G B नहीं मिल रहा तो आप एक बार अपना डिसीजन जरूर देखिएगा, दूसरे laptop को आप एक बार जरूर सर्च करके देखिएगा। लास्ट इसमें आ जाता है बैटरी बैकअप। जी हाँ, बैटरी बैकअप इसमें बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि लाइट वेट laptop है, आप सोचते हैं मैं कैरी ना करूं, मैं ऑफिस जाऊं, आठ नौ घंटे भी चल जाए तो मेरे को काम चल जाएगा, चार घंटे पांच घंटे, बैक एक एक्स्ट्रा आधा किलो का या ढाई सौ ग्राम का मैं चार्जर क्यों कैरी करूं। तो बैटरी बैकअप भी जितने भी ये लैपटॉप्स होते हैं उन सब में बैटरी बैकअप आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे, पंद्रह घंटे का ऐसा रहता है। अभी मैं asus के एक इवेंट में गया था, asus ने अभी फिलहाल ही में zenbook लॉन्च करी है, approximately one lakh fifty thousand की है। उसका बैटरी बैकअप वीडियो प्लेबैक में कंपनी क्लेम कर रही है सत्ताईस आवर्स का। जी हाँ, इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। ये नॉर्मल वर्किंग में आपको पंद्रह से बीस घंटे मिल जाएंगे। आप जब भी लेने जाए तो एक बार इस laptop का रिव्यू जरूर करिएगा।
तो ये कुछ एक पैरामीटर्स हैं जो हमारे laptop में मैटर करते हैं कि हमें क्या क्या देखना जरूरी है। जितने भी ये laptops आते हैं मोस्टली सभी मेटल बॉडी में आते हैं, आपको ये कहने की जरूरत नहीं है इसमें फाइबर बॉडी नहीं आती है। मैं आपको ये भी बता दूं, इन laptops में जितने भी laptops आते हैं इनमें पोर्ट्स बहुत ज्यादा नहीं होते हैं। ये जरूर याद रखिएगा, इन laptops के अंदर थंडरबोल्ट पोर्ट जरूर हो। जी हाँ, इस टाइप का पोर्ट आता है थंडरबोल्ट, जिससे आप अपनी जितने भी आपके बाकी पोर्ट्स हैं आप इजीली एक डॉकिंग स्टेशन लगा के या कोई भी मार्केट में एक्स्ट्रा पोर्ट्स वो मिल जाते हैं, एक्सपेंशन स्लॉट, आप उस पर लगा के इजीली वर्क कर सकते हैं। क्योंकि जितने भी laptops होते हैं मोस्टली इनमें दो टाइप सी के पोर्ट्स ही मिलते हैं, एक laptop को चार्ज करने के लिए और एक आपकी वर्किंग के लिए। और अगर आप बहुत ज्यादा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं और मीटिंग करते हैं, आप अपने ऑफिस से कलीग से हमेशा ऑनलाइन ही कनेक्टेड रहते हैं, तो इनमें आप एक बार वेब कैम जरूर देखिएगा। मोस्टली इनमें फाइव मेगापिक्सल का I R camera आता है विद टेम्पल नॉइस रिडक्शन के साथ। ये फीचर सबसे ज्यादा जरूरी है उन लोगों के लिए जो laptop अपने मीटिंग्स के लिए यूज करेंगे। Temple noise reduction with I R camera. Face detection भी आजकल आ चुका है, लेकिन मैं उस पर बहुत ज्यादा बात नहीं करूंगा, वो इतना अभी ज्यादा मैटर नहीं करता। जो सबसे ज्यादा मैटर करेगा फाइव मेगापिक्सल का I R camera with temple noise reduction. और ये भी चेक करिएगा laptop अगर आप ले रहे हैं कि उसमें नॉइस रिडक्शन कितना है, ये जरूर पूछिएगा। नॉइस रिडक्शन का जो बेनिफिट होता है, आप यहाँ पे वर्किंग कर रहे हैं, आसपास आपके पड़ोस में कोई साउंड चल रहा है, कोई मतलब नहीं है, जो आप सामने आपके कुलीग्स है या आपके बॉस है या आपके जूनियर्स हैं, जिनके पास भी वॉइस जा रही है वो सिर्फ आपकी वॉइस जाएगी, आपके आसपास की नॉइस बिल्कुल भी नहीं जाएगी। तो ये भी आपको ध्यान देने की बहुत ज्यादा जरूरत है laptop लेते समय। आइए अब हम बात करते हैं gaming laptops की। उसके अंदर हम जो सबसे पहला देखते हैं हमारा प्रोसेसर है। प्रोसेसर में हमारी तीन कैटेगरी मोस्टली मार्केट में अवेलेबल है, एच, एच एस और एच एक्स। अगर आपको एच एक्स प्रोसेसर मिल रहा है तो वो सबसे बेटर है, उसकी परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा अच्छी होती है। आई सेवन में फोर्टीन जनरेशन आप देख सकते हैं, थर्टीन और फोर्टीन दोनों आपको मार्केट में मिल जाएंगे। एट थाउजेंड सीरीज राइजन सेवन में। I nine देख रहे हैं तो आपको ट्वेल्व जनरेशन भी चल जाएगा, थर्टीन जनरेशन भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, फोर्टीन भी। और ऐसे ही राइजन नाइन के अंदर सेवन थाउजेंड या एट थाउजेंड सीरीज, ये हमारे प्रोसेसर हैं जो अभी मार्केट में मिल रहे हैं। ये सीरीज बताइए मैंने जनरेशन में, प्रोसेसर के आगे हमेशा याद रखिएगा एच, एच एस या एच एक्स सबसे बेटर। अगर आपको एच एक्स मिलता है तो वो सबसे बेटर है। उसके बाद हम रैम की बात करते हैं। रैम हमारी डी डी आर फाइव होनी चाहिए इस सेगमेंट के अंदर। डी डी आर फाइव में आप ये मत सोचिएगा कि सोलह जी बी आठ आठ जी बी वैसे नहीं मिलेगी, आपको सोलह जी बी मिलेगी, लेकिन आप इसमें इजीली अपग्रेड कर सकते हैं क्योंकि नब्बे परसेंट gaming laptop जो आते हैं वो laptop इजीली अपग्रेड हो जाते हैं। पहले मैं आपको इसके वो भी बता देता हूं किस कंपनी में कौन सी सीरीज चल रही है।
अगर हम hp की बात करेंगे तो इसमें omen सीरीज है जो सबसे हायर सीरीज आती है gaming की। अगर आप बात करेंगे dell की तो इसमें alienware आता है, alienware सबसे हायर सीरीज है। अगर आप lenovo की बात करेंगे तो उसमें legion सीरीज है। अगर आप asus की बात करेंगे तो उसमें आपको rog series देखने को मिलेगी, या आप इसमें काफी फेमस acer भी है, acer की इसमें nitro या prediator आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये जितने भी laptop है आपके टारगेट पे होने चाहिए जब आप मार्केट में laptop लेने जा रहे हैं। सेकंड हम आपको देखना है S S D. S S D में आपको बहुत देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वन टी बी आपको मोस्टली इसमें मिलेगी और N V M E जेन फोर की एस एस डी तो होनी मस्ट है। हाँ, ये जरूर देख सकते हैं अगर आपको सब कुछ मिल रहा है और एस एस डी के आपको laptop में दो स्लॉट मिल रहे हैं, एक आप में लगी हुई है खाली है, तो वो आपके लिए बोनस पॉइंट है। अगर आपको वो मिलता है तो बहुत अच्छा है। जो gaming laptop की जान होती है वो होती है ग्राफिक कार्ड। अब ग्राफिक कार्ड हमारा आ जाता है आज की डेट के अंदर हमारा इन सेगमेंट में जो चल रहा है वो है forty fifty series, forty sixty, forty seventy, forty eighty और बहुत आप ऊपर तक चले जाएंगे तो फोर्टी नाइंटी भी आपको देखने को मिल जाएगा। और मार्केट में अभी थर्टी एटी भी मार्केट में आपको देखा काफी I nine वगैरह में आपको मार्केट में थर्टी एटी भी मिल जाएगा। तो आपको जितना हाई ग्राफिक्स मिलता जाए आप उतना हाई ग्राफिक्स इसमें ऐड कर लीजिए। बेसिक में फोर्टी फिफ्टी है, फिर आपका ऊपर मोस्टली इसमें आपको आठ जी बी मिलेगा, आठ जी बी जो आपको बेटर मिल जाए ग्राफिक्स वो आप चूज कर सकते हैं। इसमें बैटरी बैकअप मैं आपको बता दूं, किसी भी laptop में बहुत ज्यादा आप सोचेंगे दस या बारह घंटे वो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि हैवी परफॉर्मेंस मशीन होती है। मोस्टली आपको इसमें छह घंटे, सात घंटे, आठ घंटे ही बैटरी बैकअप मिलेगा। तो इसमें फिर भी आप बहुत ज्यादा उस पर मत जाइएगा कि अगर किसी आप सिर्फ बैटरी बैकअप के ऊपर चूज कर रहे हो तो आप मत जाइएगा। अगर हम वेबकैम की बात करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा अच्छे वेबकैम आपको देखने को नहीं मिलते। अब हालांकि फाइव मेगापिक्सल के आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन वेबकैम के ऊपर भी इसका डिसीजन नहीं होता है। अगला जो इसके डिसीजन होता है वो है स्क्रीन के ऊपर। स्क्रीन आप जरूर याद रखिएगा, one forty four hertz, one sixty five या टू फोर्टी हर्ट्ज की स्क्रीन मोस्टली अगर आपको टू फोर्टी हर्ट्ज की स्क्रीन मिल रही है तो वो बहुत ज्यादा बेटर है। आप अगर देखेंगे mostly hundred percent S R G B मिल रहा है तो वो भी बेटर है। स्क्रीन के अंदर आपको जो देखने का है two forty hertz, one forty four hertz तो हमारी बेसिक हो जाती है, वन सिक्सटी फाइव है तो भी बेटर है, या अगर टू फोर्टी मिल रही है तो वो आपके लिए सबसे बेटर है। क्यू एच डी मिल जाएगी, ऑल मिल जाएगी, जो भी आपको चूज करें इस पे दोनों ही ऑलमोस्ट आप चूज कर सकते हैं। और टू फिफ्टी हर्ट्ज का आपको देखना ज्यादा जरूरी है। देखिए इसके अलावा बहुत ज्यादा चीजें नहीं होती हैं। जितने भी आप गेमर्स होते हैं बहुत ज्यादा टेक्निकली साउंड होते हैं, वो सब ये चीज जानते हैं, लेकिन फिर भी जो लोग नहीं जानते, ये हमने वीडियो बनाई है सिर्फ उन लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं रखते। मैं यही आशा करता हूं कि ये वीडियो देखने से आपको काफी हद तक तो क्लैरिटी हो गई होगी। देखिए इस वीडियो के अंदर मैं टेक्निकली नहीं किया, मैं मॉडल वाइज नहीं किया कि पर्टिकुलर क्या मॉडल लेना चाहिए, मैं सिर्फ आपको लेके गया हूं कि किस में क्या होना चाहिए। एक चीज और मैं आपको बता दूं, जो लाइट वेट laptop लेते हैं उसमें वारंटी एक्सटेंडेड की ऑप्शन होती है हर कंपनी में। लाइट वेट जितने भी लैपटॉप्स आते हैं उनकी स्क्रीन हमेशा कॉस्टली होती है। अगर टच स्क्रीन है envy spectre में या आपकी एक्सपीएस के अंदर या आपकी योगा में या आपकी zenbook में, तो उनकी एक्सटेंडेड डैमेज प्रोटेक्शन जरूर लीजिएगा, वो भी लेकिन उसी ब्रांड की लीजिएगा जिस ब्रांड का आप laptop ले रहे हो। अगर आप थर्ड पार्टी से किसी से भी ले लेंगे तो आपको नहीं मिलेगी। मैं आपको कभी भी ये प्रेफर नहीं करता कि आप कभी भी एक्सटेंडेड वारंटी बाहर से लें। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे जरूर पूछ सकते हैं, हम कोशिश करते हैं हर क्वेश्चन का आंसर दें। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने हमारा laptop master चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ऐसे ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। आपके दिमाग में भी कोई क्वेश्चन चल रहा हो, हम किस बारे में वीडियो बनाए, तो हमें जरूर बताइएगा, हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक को लेके भी वीडियो बनाएं। बाकी हम laptop को अनबॉक्स करने की, बैक पैनल ओपन करने की वीडियो तो हम बनाते ही रहते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नए टॉपिक या नए laptop के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।